Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 14 जनवरी के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलने वाला है। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। बिंदु सागर झील कहाँ स्थित है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। तो बिंदु सागर झील उड़ीसा में है। ये इसलिए खबरों में है क्योंकि उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक ने बिंदु सागर क्लीनिंग प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा की अगर बात करें तो उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल और यहाँ की कैपिटल है Bhubaneswar. Simlipal national park, Satkosia tiger reserve, Chandaka elephant sanctuary, Gahirmatha beach in Bhitarkanika, Chilika lake, central rice research institute जो कि कटक में है, Biju Patnaik airport, doctor Abdul Kalam island, Dhamra port, integrated test range Chandipur, Jagannath temple, Lingaraj temple और कोणार्क सन टेम्पल जो कि उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी बना, ये सभी उड़ीसा में है। तो ये सभी आपके स्टैटिक जीके को कवर करता है, इन सभी को आप नोट कर लीजिएगा। साथ ही अगर उड़ीसा से जुड़े Current Affairs की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में Indian Institute of Management Sambalpur इसके परमानेंट कैंपस की आधारशिला रखी है। साथ ही उड़ीसा ने हाल ही में S T S C hostels में बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड कराने के लिए मिशन सुविद्या इसको लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा ने सैनिटेशन वर्कर्स के लिए गरिमा वेलफेयर स्कीम को लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा सीएम ने हाल ही में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है सुमंगल। उड़ीसा ने हाल ही में परिश्रम इस पोर्टल को भी लॉन्च किया है और उड़ीसा गवर्नमेंट ने सुजल मिशन इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही उड़ीसा गवर्नमेंट ने यूनिसेफ के साथ मिलकर स्टूडेंट्स के लिए कैरियर पोर्टल भी लॉन्च किया है। और इंडिया का लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम ये उड़ीसा के राउरकेला में बनेगा और आपको ये मालूम होना चाहिए कि 2023 का जो हॉकी वर्ल्ड कप है ये उड़ीसा ही होस्ट करने वाला है। साथ ही उड़ीसा गवर्नमेंट जो भी कोविड कोविड नाइन्टीन वॉरियर रहे हैं जिन्होंने इसमें अपना बलिदान दे दिया इसके कारण, इस वायरस के कारण, तो उनके याद में एक मेमोरियल भी बनाएगा। साथ ही उड़ीसा गवर्नमेंट ने मिशन जीरो एफ इसको भी लॉन्च किया है जिसका मकसद यह है कि जो हाई स्कूल में बच्चे हैं उनका पास रेट बढ़ सके। साथ ही उड़ीसा ने हाल ही में बेरहमपुर में रामलिंगेश्वर पार्क इसको भी इनॉग्रेट किया है। साथ ही फ्रेंड 2020 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स इसका पहला एडिशन जो हुआ है ये उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर में हुआ है। साथ ही इंडिया का फर्स्ट फायर पार्क ये भुवनेश्वर पार्क में बनाया गया है, ये भुवनेश्वर में बनाया गया है, उड़ीसा के भुवनेश्वर में। किस राज्य ने अमरेली जिले में एक नया बक्सरा प्रांत बनाने का निर्णय लिया है?
तो ये लिया है गुजरात ने। गुजरात के सीएम है विजय रूपानी। साथ ही अगर गुजरात से जुड़े Current Affairs की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में फार्मर्स के लिए किसान सूर्योदय योजना को भी लॉन्च किया है। साथ ही यहाँ पर गिरनार रोपवे, इसको भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में उद्घाटन किया था। साथ ही फ्रेंड्स, गुजरात ने एक फार्मर्स के लिए एक compensate, crop loss compensate scheme भी लॉन्च की है। इसका नाम है मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक एग्जाम अभी हुआ था उसमें पूछी भी गई थी। साथ ही गुजरात गवर्नमेंट ने हाल ही में मुख्यमंत्री महिला कल्याण स्कीम, इसको भी लॉन्च किया है। किस राज्य सरकार ने शिक्षकों और छात्रों की अंग्रेजी दक्षता में सुधार करने के लिए कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के सीएम है वाईएसआर जगन मोहन रेड्डी, यहाँ के गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन और यहाँ की कैपिटल है अमरावती। आंध्र प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ की गवर्नमेंट ने हाल ही में विमेन पैसेंजर्स की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए अभयम प्रोजेक्ट इसको लॉन्च किया है। साथ ही जगन्ना जीवा क्रांति स्कीम भी यहाँ पर लॉन्च की गई है। और आंध्र प्रदेश सीएम ने हाल ही में तुंगभद्रा पुष्करम इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही आंध्र प्रदेश सीएम ने हाल ही में फर्स्ट दिशा पुलिस स्टेशन इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही आंध्र प्रदेश सीएम ने हाल ही में पेद पेदालंदरी की इलू इस प्रोग्राम को भी लॉन्च किया है, जो कि एक हाउसिंग प्रोजेक्ट है। साथ ही आंध्र प्रदेश ने हाल ही में बापू म्यूजियम इसको भी इनोग्रेट किया है विजयवाड़ा शहर में। साथ ही आंध्र प्रदेश ने हाल ही में वाईएसआर चेतुआ स्कीम इसको भी लॉन्च किया है। इसका मकसद है विमेन एम्पावरमेंट। सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है, यानी आर्म्ड फोर्सेज वेटरन्स डे किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा 14 जनवरी को यह मनाया जाता है। ये किस लिए मनाया जाता है? ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन यानी 14 जनवरी 1953 को हमारे देश के पहले commander in chief field marshal K M Cariappa retire हुए थे, इसलिए इनकी याद में ये दिन मनाया जाता है। भारत ने किस राज्य में अपना लिथियम भंडार पाया है? तो हाल ही में कर्नाटक राज्य के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में भारत को लिथियम रिजर्व मिला है। कर्नाटक की बात करें तो यहाँ के सीएम है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वाजूभाई वाला और कैपिटल है बेंगलुरु। आगे बढ़ते हैं। क्वांटम कंप्यूटिंग में अनुसंधान के लिए तेल अवीव विश्वविद्यालय जो कि इजराइल में है, इसके साथ किस कंपनी ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं विप्रो ने। साथ ही अगर विप्रो की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। और विप्रो से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो विप्रो ने हाल ही में बेल्जियम की एक कंपनी है फोरसी, तो इसको भी बाय करने का एक पैक्ट साइन किया था। साथ ही विप्रो जो है ये मेट्रो एजी, इसका जो IT unit है इसको भी एक्वायर करने वाली है और ये डील रहेगी 700 मिलियन यूएस डॉलर की।
साथ ही विप्रो ने जो आपका ये है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तो इसके जो three D printing aircraft parts बनाने का भी इसके साथ एमओयू साइन किया है। साथ ही फ्रेंड्स, इसने विप्रो ने हाल ही में एक्सिमियस डिजाइन, ये एक कंपनी है, IT company है, इसको भी एक्वायर करने की बात कही है। तो ये चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनमें इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो फ्रेंड्स, भारत की रैंक है पिचासी और इस इंडेक्स को टॉप किया है जापान ने और इसमें सबसे लास्ट में रहा है सीरिया, जिसकी, जिसका कि पासपोर्ट स्कोर रहा है 29। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में 144 मेगावाट की 8 जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो ये दी गई है लद्दाख में और ये परियोजनाएं आएंगी इंडस रिवर पर और इसकी ट्रिब्यूटरीज जो हैं। तो फ्रेंड्स, ये सभी प्रोजेक्ट्स हैं, देखिए इनके नाम पूछे जा सकते हैं कि किस रिवर पर बनेंगे या फिर किस राज्य या किस यूटी पर बनेंगे। जैसे आप इसमें देखिए रतन नाग हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपको। तो इन सभी प्रोजेक्ट्स को आप देख लेना, नोट कर लेना। साथ ही अगर लद्दाख की बात करें तो 31 अक्टूबर 2019 को ये एज अ यूनियन टेरिटरी अस्तित्व में आया और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं राधा कृष्ण माथुर और यहाँ पर दो डिस्ट्रिक्ट हैं, लेह एंड कारगिल। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम लद्दाख के बारे में थोड़ी सी जानकारी पाएं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ का जो हाईएस्ट इनहेबिटेड रीजन है इसका नाम है रंगदुम और ये लद्दाख की सुरु वैली में है। तो एक तो आपको ये मालूम चल गया यहाँ पर कि सुरु वैली लद्दाख में है। साथ ही फ्रेंड्स, मॉस्को वैली चुसुल जो कि अभी न्यूज़ में भी रहा है, Pangong lake, Tso Moriri, magnet hill और जोजिला पास ये लद्दाख में है। साथ ही चेवांग नोरफेल, इन्हें ये एक सिविल इंजीनियर हैं, इन्हें ग्लेशियर मैन के नाम से जाना जाता है। साथ ही Hemis high altitude national park, Hemis monastery, Shanti Stupa, Thiksey monastery, ये सभी लद्दाख में है। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि लद्दाख की तरफ से केवल एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुना जाता है लोकसभा के लिए और इस वक्त जो है ये है बीजेपी के जामयांग शेरिंग नामग्याल। साथ ही friends, national research institute for Sowa Rigpa ये लेह में है और द्रास जो कि वर्ल्ड का सेकंड कोल्डेस्ट इनहेबिटेड प्लेस है ये भी लद्दाख में है। साथ ही सिंधु दर्शन फेस्टिवल ये भी लद्दाख में मनाया जाता है। साथ ही आप ये भी याद रखना कि हाल ही में Zanskar winter sports and youth festival ये भी लद्दाख में ही हो रहे हैं, तो क्वेश्चन आ सकता है इसमें आपको अगर जम्मू एंड कश्मीर ऑप्शन मिले तो वहां पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आंसर होगा लद्दाख। साथ ही फ्रेंड्स, हाल ही में लद्दाख का जो सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है इसको रामसर साइट में ऐड किया गया है। ये हमने अपने एक करंट अफेयर सेशन में भी ऐड किया था। गंभीर रूप से लुप्तप्राय सूची में रखा गया काराकल केवल कहाँ पाया जाता है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसमें करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी गुजरात और राजस्थान ये दोनों में पाया जाता है। और हाल ही में भारत सरकार ने इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में शामिल किया है।
आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली? तो आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं अरूप कुमार गोस्वामी। अगर हम हाल ही के जो न्यूली अपॉइंटेड चीफ जस्टिसेस की बात करें तो देखिए जस्टिस एस मुरलीधर ये उड़ीसा हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनाए गए हैं। जस्टिस आर एस चौहान ये उत्तराखंड हाई कोर्ट के बनाए गए हैं। रवि मालीमत ये हिमाचल हाई कोर्ट के बनाए गए हैं। पंकज मिथल ये जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख कोर्ट के बनाए गए हैं। जस्टिस हिमा कोहली ये फर्स्ट वुमन चीफ जस्टिस बनी है तेलंगाना हाई कोर्ट की, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही मोहम्मद रफीक इनको मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया है और सुधांशु धूलिया इनको गुवाहाटी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया है। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद रखना। क्लेयर पोलोसाक जो हाल ही में पुरुषों के टेस्ट मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अधिकारी बनी, ये किस देश से हैं? तो ये है फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया से। और अभी ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच जो थर्ड टेस्ट मैच हुआ है तो उसमें इन्होंने इसमें इन्होंने जो है फर्स्ट वुमेन मैच अंपायर की भूमिका इन्होंने निभाई है। साथ ही फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना कि जीएस लक्ष्मी ये जो हैं फर्स्ट फीमेल हैं जिन्होंने मेंस ओडीआई मैच में रेफरी की भूमिका निभाई है। तो रेफरी और अंपायर में अंतर होता है, ये आप याद रखना। और जो ये क्वेश्चन में है क्लेयर पोलोसाक, तो फ्रेंड्स इन्होंने पहले भी इस तरह की एक भूमिका निभाई है जब ये फर्स्ट फीमेल अंपायर बनी थी मेंस ओडीआई में अंपायरिंग करने वाली, तो ये अंपायर बनी थी। और जो जीएस लक्ष्मी है ये रेफरी बनी थी, तो दोनों में अंतर होता है। क्रॉनिकल ऑफ द फिलैंथ्रोपी द्वारा जारी की गई 2020 शीर्ष दान की वार्षिक सूची में सबसे शीर्ष पर कौन रहा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा इसमें ऑप्शन बी, अमेजॉन के CEO and founder Jeff Bezos. इन्होंने फ्रेंड्स क्लाइमेट चेंज के लिए जो है 10 बिलियन यूएस डॉलर डोनेट किए हैं। कोविड 19 वैक्सीन के लिए अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन को इंग्लिश में भी देख लेते हैं। Who has been appointed as the chairperson of an empowered committee for COVID 19 vaccine? तो ये बनाए गए हैं आर एस शर्मा। निम्नलिखित में से किसने बैंक रहित सेगमेंट में वित्तीय समावेश को बढ़ावा देने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के साथ साझेदारी की है? यानी which of the following has partnered with India Post Payments Bank to promote financial inclusion among unbanked segments? तो ये किया गया है एफएसएस के साथ, यानी फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स के साथ। और फ्रेंड्स जब बात हो रही है इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक की, तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है कि इसके नए सीईओ एंड एमडी बनाए गए हैं जे वेंकटरामू। जे वेंकटरामू।
निम्नलिखित में से किसने anti doping education and learning platform यानी एडल लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है वाडा ने, यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, और इसका हेडक्वार्टर है कनाडा के मॉन्ट्रियल में। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड और किस बैंक ने सह ब्रांडेड यानी को ब्रांडेड संपर्क रहित यानी कॉन्टैक्टलेस रुपए डेबिट कार्ड लॉन्च किया है? तो ये किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ मिलकर। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा और इंडियन ऑयल के चेयरमैन है श्रीकांत माधव वैद्य। आगे बढ़ते हैं। फोन पे ने अपने प्लेटफॉर्म पर निम्नलिखित में से किसके साथ मिलकर term life insurance plan launch किए? तो ये लॉन्च किए हैं आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के साथ। तो जब बात हो रही है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस की, तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है कि आरबीएल बैंक और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ, इन दोनों ने एक बैंक इंश्योरेंस पार्टनरशिप भी हाल ही में साइन की है। देखिए, बैंक इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है कि जब भी इस कोई बैंक या फिर कोई इंश्योरेंस कंपनी दोनों इस तरह का पैक्ट साइन करती हैं, तो जो इंश्योरेंस कंपनी के जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं, जो भी उनकी बीमा पॉलिसीज होती हैं, उनको जो बैंक है वो अपने ग्राहकों को बेचता है, उनको ऑफर करता है। तो इसमें दोनों का ही फायदा होता है। तो जितना अच्छा बैंक होगा, जितना उस पर ट्रस्ट होगा, तो उतना ही कस्टमर उस पर विश्वास करेंगे और पॉलिसीज खरीदेंगे। तो इसको बोलते हैं bank assurance. All India gem and jewellery and jewellery domestic council के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है आशीष पेठे को, और इसके जो वाइस चेयरमैन हैं ये बनाए गए हैं संयम मेहरा। तो याद रखना, all India gem and jewel and jewellery domestic council GJC। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने 18 क्वेश्चंस इस वीडियो में कवर किए हैं। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. World Hindi Day is celebrated on which day? 10th January. Who is the CEO of International Cricket Council? Manu Sahni. Who is the new British High Commissioner to India? Alexander Ellis. Which state will observe January 23rd as Desh Nayak Divas? West Bengal. Which state has started the Krishi Sanjeevani vans to test soil and water? Karnataka. अब देखते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। इससे पहले फ्रेंड्स, आप सभी अगर हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए। What is A six eight A? ये हाल ही में चर्चा में रहा था, तो आपको इसका आंसर बताना है कि ये क्या है। Who is the MD and CEO of Punjab National Bank? San Diego Zoo Safari Park is located in which country? Who is the Union Minister of State for External Affairs? Who is the India's permanent representative to United Nation and other international organizations in Geneva? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको बताने हैं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी इसमें मालूम है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। साथ ही फ्रेंड्स, आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.